ये पापड़ देखिए, इतने पतले हैं कि इसके पीछे से आप हमारी उंगलियाँ एकदम साफ-साफ देख सकते हैं। और जब हम इन्हें तलते हैं तो ये अपने साइज़ से काफ़ी बड़े हो जाते हैं और सॉफ्ट इतने कि मुंह में जाते ही घुल जाएं। Hello friends, welcome to Geeta's tips. तो ये पापड़ बनाने के लिए हमने ये भीगा हुआ साबूदाना लिया है। इसे हमने रात में ही धोकर भिगो दिया था, तो ये खूब अच्छे से फूल चुका है। इसका पानी सारा निकाल देते हैं। तो पानी निकालने के बाद हमने इसे एक कटोरी से नाप लिया है। ये एक बड़ी कटोरी साबूदाना है। नाप के लिए आप कोई भी एक बर्तन सेट कर लें, क्योंकि उसी से हम पानी भी नापेंगे। तो इसे हम मिक्सी में डालकर पीस लेते हैं। जिस कटोरी से हमने साबूदाना नापा है उसी से नापकर हम आधी कटोरी इसमें पानी डाल देते हैं। तो ये हमने इसे पीस लिया है। अब इसे एक बड़े बर्तन में पलट लेते हैं। अब ये हमने मीडियम साइज़ के पाँच कच्चे आलू लिए हैं। इन्हें हमने सफाई से छील लिया है। अब इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेते हैं। आलू को छीलकर पानी में ही रखेंगे और पानी में ही काटेंगे ताकि ये काले ना पड़ें। यदि हमारे आलू काले पड़ जाएंगे तो फिर हमारे पापड़ भी साफ़ नहीं बनेंगे। तो ये हमने सारे आलू काट लिए हैं। अब इन्हें दो तीन पानी से अच्छे से धो लेते हैं। तो ये हमने इसे धो लिया है। अब इसे उसी कटोरी से नाप लेते हैं जिससे हमने साबूदाना नापा था। तो एक कटोरी भर के ये आलू हैं, यानी जितना हमने साबूदाना लिया था उतने ही आलू लिए हैं। अब इसमें भी आधी कटोरी पानी डालकर इसे भी पीस लेते हैं। देखिए इस तरह से। अब इसे उसी साबूदाना में मिला देंगे, पर हम इसे छन्ने से छान कर मिलाएंगे ताकि कोई बड़े टुकड़े यदि रह गए हों तो वो अलग हो जाएं। ये जो आलू बारीक नहीं हुआ है इसे दोबारा पीसकर इसी में मिला देंगे। अब इस आलू और साबूदाना के मिक्सचर को अच्छी तरह से मिला देते हैं। अभी तक हमने इसमें कुल एक कटोरी पानी डाला है। आधी कटोरी पानी साबूदाना पीसने में और आधी कटोरी पानी आलू पीसने में। अब हम इसमें चार कटोरी पानी और मिला देते हैं।
एक, दो, तीन और ये चार। तो अब हमने इसमें कुल पाँच कटोरी पानी डाल दिया है। इन पापड़ों को आप व्रत में भी खा सकते हैं, तो इसीलिए हम इसमें एक चम्मच व्रत में खाने वाला फलाहारी नमक मिला देते हैं। इसे सेंधा नमक भी बोलते हैं। अब हम इसे पकाएंगे। शुरू में हम इसे तेज़ आंच पर पकाएंगे और जब इसमें एक उबाल आ जाएगा तब आंच को थोड़ा धीमा कर देंगे। हम इसमें एक चम्मच शुद्ध देसी घी डाल देते हैं। इससे हमारे पापड़ अच्छे शाइनी बनेंगे और जब हम इन्हें पॉलीथीन में फैलाएंगे तो ये चिपकेंगे भी नहीं। पापड़ बनाने के लिए जो भी बर्तन लें वह साइज़ में बड़ा और भारी तल्ले का लें, क्योंकि भारी तल्ले के बर्तन में ये नीचे से जल्दी जलेगा नहीं और बर्तन बड़ा होगा तो ये मिक्सचर उबल कर बाहर नहीं आएगा। इसे चलाते समय चमचे को नीचे तल्ले तक ले जाते हुए चलाएंगे ताकि ये नीचे से बर्तन में लगने ना पाए। ये देखिए, ये गाढ़ा होना शुरू हो गया है। इसे पकाते हुए करीब पाँच मिनट हो गए हैं और अब ये ऊपर भी आने लगा है। अब गैस थोड़ा धीमा कर देंगे और इसे गाढ़ा होने तक अच्छे से पकाएंगे। अब इसे पकाते हुए करीब दस मिनट हो चुके हैं और अब ये इतना गाढ़ा हो गया है कि चम्मच पर टिकने लगा है, पर अभी ये पापड़ बनाने लायक गाढ़ा नहीं हुआ है, तो इसे थोड़ा और पकाते हैं। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और हाँ, बेल आइकन दबाने के बाद ऑल बटन ज़रूर दबा दीजिए ताकि आपको मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। फ्रेंड्स, अब इसे पकाते हुए करीब पंद्रह मिनट हो गए हैं। अभी जब ये ठंडा होगा तो और गाढ़ा हो जाएगा, तो गैस बंद कर देते हैं। इसे बीच-बीच में इस तरह से चला देंगे ताकि ये जल्दी ठंडा हो जाए। जब तक ये ठंडा होता है हम इसमें कुछ मसाले मिला देते हैं। मैं तो ये नेचुरल पिक के मसाले ही यूज़ करती हूँ क्योंकि ये हंड्रेड परसेंट नेचुरल होते हैं। इसमें ना तो कोई प्रिजर्वेटिव मिला होता है और ना ही कोई कलर एजेंट मिक्स होता है। ये कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है, मैं तो यही मसाले यूज़ करती हूँ इसीलिए दिखा रही हूँ। तो हमने दो तीन मिर्च को मिक्सी में मोटा-मोटा ग्राइंड कर लिया है। तो एक चम्मच मिर्च हम इसमें डाल देते हैं। ये मिर्च काफ़ी तीखी होती है इसलिए हमने एक ही चम्मच मिर्च डाली है। अब एक चम्मच के करीब ये जीरा इसमें डाल देते हैं। अब जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसके पापड़ बनाएंगे।
अब ये ठंडा हो गया है तो हम इसके पापड़ बना लेते हैं। हम धूप में पापड़ बना रहे हैं, आप चाहें तो इसे पंखे में भी सुखा सकते हैं। हाँ, कड़ी धूप में बनाएंगे तो ये एक दिन में ही सूख जाएंगे और यदि पंखे में सुखाएंगे तो इसे सूखने में कम से कम 48 घंटे लग जाएंगे। तो ये हमने सारे पापड़ सूखने के लिए डाल दिए हैं। एक कटोरी साबूदाना और एक कटोरी आलू के मटेरियल से 90 से 100 पापड़ बन जाते हैं। हमारे जो पापड़ हैं वो काफ़ी पतले पापड़ बने हैं। यदि आप थोड़ा मोटे पापड़ बनाना चाहें तो इसके घोल को थोड़ा और गाढ़ा कर लें। गाढ़े घोल से पापड़ मोटे बनेंगे और जल्दी टूटेंगे भी नहीं। तो ये पूरे एक दिन की कड़ी धूप में पापड़ अच्छे से सूख गए हैं। ये देखिए, इतने पतले और ट्रांसपेरेंट पापड़ बने हैं कि इसके पीछे से मेरी उंगलियां भी साफ-साफ दिख रही हैं। तो चलिए इन्हें तल लेते हैं। इन्हें तलने के लिए हम तेल गरम करेंगे। हमने तो मूंगफली का तेल लिया है, आप जो भी तेल खाते हों उसमें इन्हें तल सकते हैं। पापड़ तलने के लिए तेल ना ही बहुत तेज़ गरम होना चाहिए और ना ही बहुत ठंडा। तेल ज़्यादा गरम होगा तो पापड़ तेल में डालते ही जल जाएंगे और यदि कम गरम हुआ तो ठीक से फूलेंगे नहीं। तो हमें तेल को मीडियम गरम ही रखना है। आप देख सकते हैं पापड़ अपने साइज़ से कितना ज़्यादा बड़े हो रहे हैं। ये पहचान है कि इसका घोल खूब अच्छे से पका हुआ है। तलने के बाद पापड़ को हमने एक प्लेट के ऊपर छन्नी में रखा है ताकि इसका एक्स्ट्रा तेल निकल जाए। अब इसे तोड़कर दिखा देते हैं। ये देखिए कितने क्रिस्पी और सॉफ्ट हैं कि मुंह में जाते ही घुल जाएं। तो आप भी इस तरह से पापड़ बना सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye, happy Holi.